नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 21 से 50 वर्ष की सभी महिलाओं को मैया योजना का लाभ मुख्यमंत्री Hemant Soren. cm Hemant Soren ने Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर और विस्तार से जानकारी प्रदान की है। उन्होंने राशन कार्ड और पात्रता पर स्पष्ट किया है कि एक राशन कार्ड पर 21 से 50 वर्ष की सभी महिलाएं योजना के लिए पात्र हैं। उन्होंने आगाह किया है कि बिचौलियों से सावधान रहे। कोई भी व्यक्ति जो आवेदन प्रक्रिया में मदद के नाम पर पैसे मांगे उससे सावधान रहे। ऐसे व्यक्तियों की जानकारी तुरंत स्थानीय प्रशासन को दे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मूल आवेदन पत्र की आवश्यकता नहीं है। आवेदन पत्र की स्पष्ट और पठनीय फोटोकॉपी, ब्लैक एवं व्हाइट फोटोकॉपी स्वीकार की जाएगी। आवेदन निःशुल्क प्रक्रिया के तहत लिए जा रहे हैं। आवेदन से लेकर योजना के लाभ तक सभी कुछ निःशुल्क हैं। किसी भी चरण में किसी को कोई भी पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। आवेदन की तिथि के संबंध में बताया है कि 10 अगस्त के बाद भी आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र में जाकर इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। वित्त रहित शिक्षा कर्मियों को मिलेगा वेतनमान। Jharkhand में वित्त रहित शिक्षा नीति समाप्त होगी। साथ ही 525 वित्त रहित संस्थानों के करीब 8000 शिक्षकों और कर्मियों को सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिया जाएगा। इन कर्मियों को अनुदान की जगह अब वेतनमान मिलेगा। राज्य सरकार ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। मुख्यमंत्री Hemant Soren के निर्देश के बाद स्कूली शिक्षा व स्वच्छता विभाग ने कार्मिक विभाग को वित्त रहित शिक्षा नीति समाप्त कर नियमावली बनाने और सभी वित्त रहित कर्मचारी की सेवा सरकारी संवर्ग में करते हुए वेतनमान देने को पत्र लिखा है। शिक्षा विभाग के प्रभारी सचिव उमाशंकर सिंह ने कार्मिक विभाग के सचिव को इस संबंध में पत्र लिखा है कि वित्त रहित शिक्षा नीति समाप्त करने की नियमावली बनाने के लिए पूर्व में ही प्रस्ताव दिया गया था। इसमें उन्हें सरकारी सेवा में करते हुए वेतनमान देने की बात कही है। इस मामले में कार्मिक विभाग की ओर से की गई कार्रवाई की कोई सूचना शिक्षा विभाग को नहीं मिली है। इस संबंध में Jharkhand विधानसभा के सत्र के दौरान अल्पसूचित प्रश्न पर मुख्यमंत्री Hemant Soren द्वारा राज्य प्रशासनिक सुधार आयोग द्वारा कार्रवाई किए जाने का जिक्र किया गया है। गढ़वा में बाढ़ में फंसे 16 लोग, पलामू में पुल धंसा। Jharkhand में रविवार को बारिश की रफ्तार थम गई पर तबाही जारी है। नदियों में उफान ने कई निचले इलाकों में पानी भरा है। इधर सोन में रविवार शाम आई बाढ़ में गढ़वा के 16 ग्रामीण फंस गए। इधर पानी की तेज बहाव से पलामू के नावा जयपुर में बने पुल का एक पाया करीब तीन फीट धंस गया है। बारिश से हुए हादसों में बीते 24 घंटे में तीन की मौत भी हुई है, जिसमें एक बुजुर्ग बह गए हैं। जानकारी के अनुसार रविवार को गढ़वा जिले के हरिहरपुर ओपी क्षेत्र के मेरोनी और लोहरगाड़ा के 16 ग्रामीण सोन नदी में बने टापू पर फंस गए हैं।
Jharkhand में शिक्षक आय से करेंगे आमरण अनशन। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के बैनर तले राज्य के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के शिक्षक 5 अगस्त से मुख्यमंत्री के समक्ष आमरण अनशन और धरना प्रदर्शन करेंगे। शिक्षक एमएससीपी और प्रोन्नति को लेकर आमरण अनशन करेंगे। संघ के अध्यक्ष अनूप केसरी, महासचिव राममूर्ति ठाकुर व मुख्य प्रवक्ता नसीम अहमद ने अपील किया है कि शिक्षक अधिक संख्या में आंदोलन में शामिल हो। अपनी मांगों के समर्थन में आर पार की लड़ाई लड़ने को शिक्षक तैयार हैं। उन्होंने अन्य शिक्षक संघ से देश के शिक्षकों के हित को देखते हुए समर्थन की अपील की है। उन्होंने कहा है कि राज्य के अन्य राज्य कर्मियों की तरह सभी शिक्षकों के लिए सुनिश्चित वृत्त उन्नयन योजना सरकार लागू करे। Jharkhand का पानी बंगाल में बाढ़ ला रहा, ममता बनर्जी ने हेमंत को मिलाया फोन। Jharkhand में भारी बारिश के कारण नदियों और जलाशय पर जलस्तर अचानक बढ़ गया है। जलाशयों पर पानी के अत्यधिक दबाव के कारण उसे खोलकर पानी भी छोड़ा जा रहा है। इसी क्रम में तेनुघाट जलाशय का पानी छोड़े जाने पर बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि इससे बंगाल के सीमावर्ती क्षेत्रों में बाढ़ की स्थिति है। उन्होंने अपने भावना से मुख्यमंत्री Hemant Soren को अवगत कराया है। दोनों मुख्यमंत्रियों की आपस में बातचीत हुई है। इस संबंध में ममता बनर्जी ने एक्स पर पोस्ट किया है कि मैंने Jharkhand के मुख्यमंत्री से बात की है और उनसे बाढ़ की स्थिति पर चर्चा की। मैंने उनसे तेनुघाट से अचानक और भारी मात्रा में पानी छोड़े जाने के मामले पर चर्चा की, जिससे पहले ही बंगाल में बाढ़ आना शुरू हो गया है। ममता बनर्जी ने उल्लेख किया है कि Jharkhand का पानी बंगाल में बाढ़ ला रहा है, यह मानव निर्मित है। उन्होंने अनुरोध किया है कि कृपया इस बात पर ध्यान रखें। वह स्वयं स्थिति पर नजर रख रही है। दक्षिण बंगाल के साथ साथ उन्होंने उत्तरी बंगाल के सभी संबंधित जिला अधिकारियों से भी बात की है। Jharkhand में ढह रहे पुल गुणवत्ता पर उठे सवाल। बिहार में हाल के दिनों में लगातार ढह रहे पुल पुलिया ने सबका ध्यान खींचा था। यहाँ यह सिलसिला थमा तो Jharkhand में भारी बारिश में नदियों पर बने पुल जवाब देने लगे हैं। शनिवार को राज्य में दो पुल पानी का प्रेशर नहीं झेल पाए। कुछ वर्ष पहले ही बने इन पुलों के ढहने से उनके निर्माण की गुणवत्ता पर सवाल उठना स्वाभाविक है। इसे लेकर हड़कंप भी मचा है। बता दें, पुल ढहने के बाद उसके टेंडर प्रक्रिया से लेकर कार्य आवंटन तक के दस्तावेज खंगाले जा रहे हैं। विभागीय अधिकारियों पर दबाव बढ़ा है तो कार्य आवंटन भी घालमेल की कलाई भी खुलने लगी है। वहीं गोमिया प्रखंड के ग्राम डुमरी बिहार के ग्राम दवार और ढेढे ग्राम के बीच बोकारो नदी पर पुल के निर्माण से संबंधित दस्तावेज में यह पाया गया है कि इसका निर्माण निर्धारित राशि से दो प्रतिशत ज़्यादा दर पर हुआ है। जेडीयू में शामिल हुए Jharkhand के दिग्गज नेता सरजू राय। राज्य सरकार के पूर्व मंत्री और जमशेदपुर पूर्वी के निर्दलीय विधायक सरजू राय रविवार को जनता दल में शामिल हो गए हैं। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय झा ने पटना में उन्हें सदस्यता ग्रहण कराई। इस मौके पर बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी, जदयू के प्रदेश अध्यक्ष, राज्यसभा सदस्य खीरू महतो समेत अन्य नेता उपस्थित थे। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय झा ने दल में उनका स्वागत करते हुए कहा है कि उनके आगमन से मजबूती मिलेगी।
इसी के साथ ही कई दिनों से चली आ रही अटकलों को भी विराम लग गया है। सरजू राय ने हाल के दिनों में कई बार पटना में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की थी। नीतीश कुमार ने इच्छा जताई थी कि वे जदयू में शामिल होकर Jharkhand में संगठन का विस्तार करें। ट्रेन में मौजूद नहीं थी आरपीएफ एस्कॉर्ट टीम, जांच में खुलासा। चक्रधरपुर रेल मंडल के बड़ा बाम्बो में पिछले दिनों हुए मुंबई मेल दुर्घटना के दौरान ट्रेनों में आरपीएफ की एस्कॉर्ट टीम मौजूद नहीं थी। पिछले तीन दिनों से दुर्घटना की जांच कर रहे commissioner of railway safety Brajesh Kumar Mishra को यह जानकारी मिली है। अब तक उन्होंने इस मामले में पंचानवे रेलकर्मियों से पूछताछ की है। हालांकि क्यों और किस परिस्थिति में आरपीएफ की सुरक्षा ट्रेन में दुर्घटना के दिन ट्रेन में नहीं थी, इसका जवाब अब तक रेलवे ने नहीं दिया है। जांच की इस प्रक्रिया से अब तक ट्रेन में मौजूद कोच अटेंडेंट और एसी मैकेनिक को बाहर रखा गया है। इसके अलावा अब तक चक्रधरपुर के कैरेज एंड वैगन के कर्मियों से भी पूछताछ नहीं हुई है। उनसे पूछताछ इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जो मालगाड़ी मेल से पहले दुर्घटनाग्रस्त हुई थी, उसे कैरेज के ही कंपनियों ने जांच पड़ताल कर आगे रवाना किया था। काम सुधारे नहीं तो किसी थाने में जगह नहीं मिलेगी डीजीपी। स्पेशल ब्रांच के दरोगा अनुपम कच्छप की मौत की खबर मिलते ही डीजीपी अनुराग गुप्ता रिम्स पहुंचे। उन्होंने कहा है कि हत्या में संलिप्त अपराधियों को छोड़ा नहीं जाएगा। तलख तेवर के साथ उन्होंने पुलिसकर्मियों को चेतावनी दी है कि अपने काम में सुधार लाए, नहीं तो किसी जिले के थाना में जगह नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा है कि मृतक दरोगा छोटे भाई की तरह था, हर हाल में उसके हत्यारे की गिरफ्तारी होगी। इसके बाद डीजीपी सीधे एसएसपी ऑफिस पहुंचे और रांची पुलिस पदाधिकारियों के साथ बैठक की और उन्हें पुलिसिंग का पाठ पढ़ाया है। पूर्व मंत्री आलमगीर आलम की जमानत याचिका पर सुनवाई टली। मनी लॉन्ड्रिंग करने के आरोपित में जेल में बंद पूर्व मंत्री आलमगीर आलम की जमानत याचिका पर शनिवार को सुनवाई टल गई है। अब मामले में सात अगस्त को सुनवाई होगी। शनिवार को मामले में सुनवाई होनी थी, लेकिन अधिवक्ताओं के न्यायिक कार्य से अलग रहने के कारण सुनवाई टल गई। पिछली सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता की ओर से लगभग 1500 पन्नों की लिखित बहस अदालत में फाइल की गई थी। ईडी की ओर से मामले में जवाब दाखिल है। बता दें कि आलमगीर आलम ने 18 जुलाई को गिरफ्तारी के चौंसठ दिनों बाद जमानत की गुहार लगाई है। सिमडेगा में आठ अंतर्राज्यीय मवेशी तस्कर गिरफ्तार। कुरडेंग पुलिस ने आठ अंतर्राज्यीय मवेशी तस्करों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। गिरफ्तार किए गए मवेशी तस्करों के पास से तीन पिकअप वैन, एक बाइक और आठ मोबाइल फोन बरामद किया गया है। एसडीपीओ पवन कुमार ने बताया कि वरीय पुलिस पदाधिकारी को गुप्त सूचना मिली थी कि कुरडेंगा इलाके में मवेशी तस्करी बंडेगा उड़ीसा के रास्ते अवैध रूप से कुछ गोवंशी पशुओं को रांची ले जाया जा रहा है। इसी सूचना के आधार पर पुलिस की एक छापेमारी दल का गठन किया गया। छापेमारी दल ने संभावित इलाके में छापेमारी अभियान चलाकर आठ अंतर्राज्यीय पशु तस्करों को चार गोवंशीय मवेशी के साथ गिरफ्तार कर लिया है।
Jharkhand में अभी नहीं थमने वाला है बारिश। Jharkhand के विभिन्न इलाकों में बीते दो दिनों से जोरदार बारिश हुई है। स्थिति ये रही है कि राज्य में शुक्रवार को सभी स्कूल को बंद करना पड़ा। मौसम विभाग की माने तो अभी बारिश का दौर थमने वाला नहीं है। आठ अगस्त तक बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान कई इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी है। इसे लेकर कई इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। हालाँकि बारिश की संभावना लगभग राज्य के सभी जिलों में है। रांची के मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो सोमवार को पलामू, गढ़वा और चतरा में भारी बारिश की संभावना है। वहीं 6 अगस्त को भी इन जिलों के अलावा लातेहार, दुमका, देवघर, पाकुड़, गोड्डा, साहेबगंज और पाकुड़ में जोरदार वर्षा के आसार हैं। वहीं सात और आठ को लोहरदगा, गुमला और सिमडेगा में भारी वर्षा को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। Jharkhand में बॉडी ऑन कैमरा से लैस हुए ट्रैफिक पुलिस। सड़क पर चलते समय ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने और यातायात पुलिस के रोकने या जुर्माना वसूलने पर बहस करने या विवाद पैदा करने वालों की अब खैर नहीं होगी। अगर आप ट्रैफिक नियम का उल्लंघन कर किसी भी बात को लेकर विवाद करते हैं तो आप सावधान हो जाएँ, क्योंकि जमशेदपुर ट्रैफिक पुलिस के पदाधिकारियों को बॉडी ऑन कैमरा से लैस हो गए हैं। अगर आप उनके साथ कोई भी विवाद या बदतमीजी करते हैं तो बॉडी ऑन कैमरा आपके पूरे कारनामों को कैद कर लेगा। इसके अलावा यह कैमरा सड़क पर होने वाली हर गतिविधियों को रिकॉर्ड भी करता रहेगा। बता दें, बॉडी ऑन कैमरा उन सभी लोगों के लिए होगा जो ट्रैफिक कर्मचारियों से बेवजह बहस करते हैं या बदतमीजी करते हैं। Jharkhand में दसवीं पास के लिए 31 अगस्त तक करें आवेदन। Jharkhand क्षेत्रीय कार्यकर्ता प्रतियोगिता परीक्षा 2024 के माध्यम से 510 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। यह नियुक्ति स्वास्थ्य विभाग के तहत रिक्त पदों पर होगी। इसके लिए आवेदन जमा होना शुरू हो गए हैं। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित लिंक पर जाकर आवेदन भरा जा सकता है। इच्छुक अभ्यर्थी 31 अगस्त तक आवेदन दे सकते हैं। वहीं 2 सितंबर की मध्यरात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा, जबकि फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र प्रिंट आउट लेने के लिए 4 सितंबर की मध्यरात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। Jharkhand में 24 घंटे में चौरानवे फरार अपराधी पकड़े गए। डीजीपी अनुराग गुप्ता के निर्देश पर रांची जोन के आठ जिलों में पुलिस ने फरार अपराधियों के खिलाफ छापेमारी अभियान चलाकर 24 घंटे के भीतर कुल चौरानवे अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। जिन जिलों में छापेमारी अभियान चलाया गया उनमें रांची, गुमला, खूंटी, लोहरदगा, सिमडेगा, जमशेदपुर, सरायकेला, खरसावां और चाईबासा शामिल था। छापेमारी अभियान के दौरान सबसे अधिक 35 गिरफ्तारी रांची जिले से हुई है, जबकि सिमडेगा और लोहरदगा जिले से कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। अधिवक्ता हत्याकांड का मुख्य आरोपी मुठभेड़ में घायल। रांची पुलिस ने अधिवक्ता गोपी कृष्ण हत्याकांड के सभी आरोपियों को 36 घंटे के भीतर गिरफ्तार कर लिया है। मुख्य आरोपी रोशन मुंडा को अनगड़ा के महेशपुर गांव से पुलिस ने मुठभेड़ के बाद शनिवार की देर रात घायल अवस्था में गिरफ्तार किया है। उनके पैर में दो गोली लगी है, उसे रिम्स में भर्ती कराया गया है। पुलिस ने रोशन के अलावा अधिवक्ता की हत्या में शामिल दोस्त संदीप कालिंदी को भी रविवार को सिली से गिरफ्तार किया है। वहीं रोशन को घर में पनाह देने वाले चचेरे भाई संदीप मुंडा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। धन्यवाद।